Good morning guys, आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ही यूनिक वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसा दिखाऊंगी जो कि मैंने कभी दिखाया ही नहीं है और वो चीज़ हर किसी के घर में यूज़ होती है, चाहे वो नॉर्मल फैमिली से है, मिडिल क्लास फैमिली से है या हाई फैमिली से है। bartan एक ऐसी चीज़ है जो सबके घरों में यूज़ होते हैं और मैं इतने सालों से Delhi में रह रही हूँ और मुझे नहीं पता था कि bartan कहाँ पे इतने सस्ते मिलते हैं। सामने देखिए, जो आप पराते देख रहे हो, डोंगे देख रहे हो, ये आपको मिलेगी Sadar Bazar के अंदर ही जाके एक डी चौक पड़ता है, उस पे पूरी की पूरी बर्तनों की मार्केट लगती है। सबसे हैरानी वाली बात जो मुझे लगी वो ये थी कि यहाँ bartan इतने ज़्यादा सस्ते थे कि मैंने सोचा ही नहीं था। ये सब bartan जो आपके सामने है ना, ढाई सौ रुपये किलो है। किलो के हिसाब से यहाँ पे bartan मिलते हैं, सिंगल पीस का तो सिस्टम ही नहीं है। अगर आपको कुछ भी चाहिए ना, किलो के हिसाब से लो, छोटे पतीले बड़े पतीले करके भी आप एक किलो कर सकते हो। बाकी आपको सौ सौ रुपये में इस तरीके के स्टैंड मिल जाएंगे, इनके ऊपर सिलेंडर रख के आप सिलेंडर को इधर उधर मूव कर सकते हो। बाकी घिया कस आपको सत्तर रुपये का मिल जाएगा। छोटे वाले जो कद्दू कस है ना, वो फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में मिलेंगे। ये वाली मसाला कूटने वाली सेवेंटी रुपीज़ में मिलेगी। तो आपको ना यहाँ पे एल्यूमिनियम और स्टील की बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। होम यूटेंसिल्स तो एक से बढ़ के एक थे, वो भी इतने सस्ते प्राइस में। आपको पलटे चाहिए है ना, वो भी यहाँ आपको फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। कप स्टैंड दिखाती हूँ मैं आपको, जो कि मुझे अच्छा लगा। ये सामने वाला जो था ना, वो कप स्टैंड था। बाकी इनके पास डेढ़ सौ रुपये में लंच बॉक्स भी थे। आपको इस तरीके का कप स्टैंड मिलेगा, इसमें आप कॉफ़ी मग टांग सकते हो, कप टांग सकते हो, काफ़ी अच्छा रहता है। वन सेवेंटी रुपीज़ उसका प्राइस था। बाकी अगर आपको bartan चाहिए ना, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया, यहाँ पे जो बर्तनों को बेचने का सिनेरियो है वो किलो के हिसाब में है। इन वाले बर्तनों का जो प्राइस था ना, वो दो सौ रुपये किलो था। यहाँ पे मैंने नोट करा कि bartan आपको ना दो सौ और ढाई सौ किलो दो रेंज में मिलेंगे। जो ज़्यादा भारी वाले हैं ना, वो आपको ढाई सौ रुपये में, और हल्के bartan, छोटे बाउल, बड़े बाउल, प्लेट्स वगैरह आपको टू हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएंगे। प्लेट में भी आपको काफ़ी सारी वैरायटी मिलेगी, डोंगे आपको काफ़ी अच्छे अच्छे मिल जाएंगे, आइस बाउल मिल जाएंगे। और bartan तो हर किसी के घर में यूज़ होते हैं। और एक दूसरी बात, अगर आपको ब्याह शादी में, कन्यादान में किसी को bartan देने हैं, हमारे हिंदू ट्रेडिशन में क्या रहता है, इक्यावन bartan देते हैं, एक सौ एक bartan देते हैं, दो सौ इक्यावन bartan देते हैं। तो आप इस तरीके का सेट यहाँ से बनवा सकते हो।
परात देखिए इस तरीके के आपके बड़े वाले जो थाल रहते हैं ना, जब लड़की को देखने जाते हैं तो ड्राई फ्रूट्स बहुत यूज़ होते हैं, तो आप ना खुद ड्राई फ्रूट्स की पैकिंग कर सकते हो। सेम मार्केट में आपको ड्राई फ्रूट की जो थालियाँ रहती है ना वो मिलेंगी। ये बड़े वाली जो थी ना, सबसे बड़े वाली, ये सिर्फ नाइन्टी रुपीज़ की थी। इसमें आप सेक्शंस बना के ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हो। ये सब आपको ना हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएंगी। बहुत ही सुंदर टोकरियाँ थी। जब किसी के घर शगन देने जाते हैं ना तो इस तरीके की टोकरी यूज़ होती है। ये पंद्रह रुपये वाली टोकरी थी, वो दस रुपये वाली टोकरी है। ये आपको वन फिफ्टी रुपीज़ की मिलेगी। ये चॉकलेट बॉक्स है, तो अगर आप किसी की बर्थडे पार्टी में जा रहे हो, दिवाली पे जा रहे हो, तो आप इस तरीके की चीज़ों में ड्राई फ्रूट चॉकलेट पैक करके आप सामने वाले को गिफ्ट दे सकते हो। बाकी आपको अगर कुछ लग्जरी फील देनी है सामने वाले को कि वो गिफ्ट लेते टाइम उसको अच्छा फील हो, तो आप वुडन की जो पैकेजिंग है वो भी बना सकते हो। वन ट्वेंटी रुपीज़ इनका प्राइस रहेगा। जितने भी मैंने आपको वुडन के दिखाए ना वो वन ट्वेंटी में रहेंगे। ये वाला वन थर्टी रुपीज़ में रहेगा। ये थोड़ी अच्छी थी, गोल्डन कलर की शेड में थी, काफ़ी बढ़िया थी। तो आपको ना बहुत सारी चीज़ें इधर मिल जाएंगी। Sadar Bazar छोटा नहीं है, बहुत ही बड़ा है, जिसके अंदर अलग अलग गलियां हैं, सब अलग अलग नाम से फेमस है। लोटे देखिए पचास रुपए में आपको इस तरीके के स्टील के लोटे मिलेंगे। ये वाला भी पचास रुपए का है। ये पीछे वाला जो है ना ये काफ़ी हैवी था, ये सत्तर रुपए का था। आपने कभी सोचा था घर के bartan पचास और सत्तर रुपए में मिल जाएंगे? जब मैं मम्मी के साथ लोकल मार्केट जाती थी ना तो चीज़ें इतनी ज़्यादा महंगी होती और मैं सोचती यार ये इतनी ज़्यादा महंगी क्यों है। डोली आपको ना सौ रुपये में, ये वाली आपको वन फिफ्टी रुपीज़ में और सबसे लास्ट वाली टू ट्वेंटी में मिल जाएगी। तो आपको डोलियों के भी बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छे थे। अगर आपको सिंगल सिंगल यूनिट भी चाहिए ना आप वो भी ले सकते हो। वन नाइन्टी रुपीज़ में ये जो हैंड ब्लेंडर रहते हैं ना जिससे दही वगैरह फेंटते हैं वो मिलेंगे। वन सिक्सटी एट रुपीज़ के बारह छोटे बाउल मिल जाएंगे। इस तरीके की कटोरी होने वाली है। अब आप सोचते होंगे कि बारह दर्जन लेके हम क्या करेंगे, क्योंकि सबके घरों में कटोरियाँ होते हैं, बट ये ऐसी चीज़ें हैं जो आप लेने देने में बहुत आराम से यूज़ कर सकते हो। गिफ्टिंग पर्पज़ से आप यूज़ कर सकते हो। स्पेशली आप जब किसी के घर, लड़की के घर शादी में जाते हो ना तो bartan हर किसी को दिए जाते हैं, आप उनको भी हेल्प कर सकते हो। बाकी हमारे देश में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका बजट इतना ज़्यादा नहीं होता और आप डोनेशन में ज़्यादा बिलीव करते हो, किसी की हेल्प करने में बिलीव करते हो, तो आप उनके लिए इधर से इक्यावन bartan, एक सौ एक bartan का सेट बना सकते हो। उनका काम चल जाएगा और आपकी पॉकेट पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ये सब जो बड़े वाले बाउल है ये वन नाइन्टी रुपीज़ के बारह पड़ने वाले हैं। तो जो मोस्टली जो प्राइस रेंज थी ना वो वन सिक्सटी एट वगैरह थी।
और ये वाली जो करछी है ना, ये आपको डेढ़ सौ रुपये की बारह मिलेंगी। तो आपको चम्मचें चाहिए, छोटी चम्मचें चाहिए, सर्विंग बाउल्स चाहिए, तो आपको ना इस तरीके की बर्तन की बहुत सारी शॉप मिलेंगी। और आप खुद की भी शॉप करना चाहते हो ना, उसके लिए भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने मल्टीपल ऑप्शंस हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तभी इतने सस्ते दे रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर के साथ जुड़े होते हैं, मैन्युफैक्चरर से ये माल उठाते हैं तो सस्ता पड़ता है। ये वाली देखिए ग्लास है, इसके अंदर घंटी थी, छोटे बच्चों को पानी वानी डाल के देते हैं ना, वो थी। ये आपको ना एट्टी रुपीज़ की बारह पड़ेंगी, तो काफ़ी सही थी। बाकी देखिए पूरी की पूरी शॉप भरी पड़ी है। वन नाइन्टी रुपीज़ में आपको ग्लास मिल जाएंगे। ग्लास भी काफ़ी अच्छे थे, ऐसा नहीं था कि हल्का स्टील है, काफ़ी अच्छा स्टील है। और नॉर्मली घरों में इसी तरीके का स्टील यूज़ होता है। पूरी शॉप में देखिए कितने सारे आइटम, आप साइड में सेक्शंस में भी देख सकते हो, लाइटर वगैरह रखे हैं, चिमटे रखे हैं। इस तरीके की रैक में जो bartan है ना वो भर भर के लगे हुए हैं। टिफिन्स वगैरह यहाँ पे आपको इजीली मिल जाएंगे। ये वाली मार्केट ना मुझे क्वाइट इंटरेस्टिंग लगी क्योंकि यहाँ पे बहुत यूज़फुल मटेरियल था जो कि हर कैटेगरी के लोगों के घर में यूज़ होता है। आइस बाउल आपको यहाँ पे बहुत अच्छे मिल जाएंगे। वन सिक्सटी के आपको बारह आइस बाउल मिलेंगे। सिल्वर के जो बर्तन रहते हैं ना, ये वो वाले आइस बाउल थे, तो जो कि मुझे काफ़ी अच्छे लगे। कैसेरोल अगर आपको चाहिए ना, यहाँ पे कैसेरोल की भी काफ़ी अच्छी वैरायटी थी। वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको कैसेरोल मिल जाएगा। बड़े वाले कैसेरोल में भी काफ़ी अच्छी इनके पास क्वालिटी थी। टू फिफ्टी की रेंज में आपको मिलने वाला है। स्टील का रहेगा और काफ़ी अच्छा था। और कैसेरोल भी हर किसी के संदूक में दिया जाता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप लेने देने में बर्तन अगर किसी को गिफ्ट करना चाहते हो तो आप इस तरीके के ऑप्शन दे सकते हो। ये बहुत यूज़फुल आइटम है। आपको रोटियां नहीं रखनी, चावल रख सकते हो या कुछ और बना के, मैगी वैगी बना के किसी को दे सकते हो या लेके जा सकते हो, पिकनिक पे जा रहे हो तो। कुकर, कुकर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हमारी लाइफ का। बिना कुकर के ना तो दाल बनती है ना आलू उबलते हैं, तो मम्मियों के लिए तो कुकर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पाँच लीटर का अच्छा कुकर चाहिए ना तो वो आपको साढ़े छः सौ और सात सौ के रेंज में मिलेगा। क्वालिटी टू क्वालिटी डिफरेंस आता है प्राइस में। जूस निकालने वाली जो ये मशीन थी ना, ये टू फिफ्टी की थी। नॉर्मली जो सेल होती है ना ऑनलाइन वो four double nine, two seven eight ऐसी होती है, बट है ना टू सेवन एट वाले की क्वालिटी अच्छी नहीं होती, जबकि इसकी क्वालिटी अच्छी थी। आपको साढ़े तीन सौ की रेंज में केटल मिल जाएगी। केटल क्या यूज़ आती है, पानी गर्म, दूध गर्म, चाय गर्म करने के। थर्मस बॉटल वगैरह आपको अच्छी मिल जाएंगी यहाँ पे थ्री हंड्रेड की रेंज में। जो बॉटल्स की वैरायटी थी ना वो भी बहुत अच्छी थी और मुझे काफ़ी अच्छी लगी। ये लड़का बहुत क्यूट है, इसका भी यूट्यूब चैनल है, सी एच के नाम से इनका यूट्यूब चैनल है। लिंक मैं आपको नीचे मेंशन कर दूंगी इनके चैनल का।
बाकी अगर आपको बाउल्स वगैरह चाहिए ना, हर जगह सेम प्राइस था, two hundred and two fifty. इन वालों को जो था ना वो टू फिफ्टी था, जिसमें आपको बड़े bartan मिल जाएंगे। लोटे वगैरह भी यहाँ पे आपको बहुत अच्छे मिल जाएंगे, फिफ्टी और सेवेंटी रुपीज़ की रेंज में लोटे थे। आपको अगर टिफिन्स वगैरह चाहिए ना वो आपको one twenty, one fifty, one eighty की रेंज में मिलेंगे। लोटे देख लीजिए काफ़ी बढ़िया है और लोटे भी हर किसी के घर में यूज़ होते हैं, दूध दही जमाने के, दूध रखने के, या फिर लस्सी बना के रख दी, एक्स्ट्रा लस्सी बच गई है वो आप इसमें आराम से डाल सकते हो। तो काफ़ी यूज़ में आते हैं लोटे वगैरह, हर हर किसी के घर में यूज़ होते हैं। आपको तवे वगैरह यहाँ पे काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे। चीज़ें बहुत सारी बढ़िया थी और मुझे काफ़ी अच्छी लगी। ये वाली मार्केट ना एक्सप्लोर करने में मुझे बहुत ही मज़ा आया। एक चीज़ और मैं बता देती हूँ, संडे को ये मार्केट ना कम लगती है, तो अगर आपको यहाँ से शॉपिंग करना है ना तो आपको वीकडेज़ में जाना पड़ेगा। वीकेंड पे आपको बहुत कम ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। अगर आपको ज़्यादा एक्सप्लोर करना है तो वीकडेज़ में जाइए। डिप्टी मार्केट किसी से भी पूछ लीजिएगा। चम्मचें वगैरह आपको यहाँ पे दो सौ बीस रुपये की एक किलो मिल जाएगी। आपको फॉक चाहिए, छोटी चम्मचें चाहिए, बड़ी चम्मचें चाहिए, आपको सारे ऑप्शंस इधर मिल जाएंगे। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना अलग अलग बर्तनों के प्राइस देख के, बर्तनों की क्वालिटी देख के आपको कैसा लगा है। कमेंट करना ना भूलें। जितने भी नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। दूसरा मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगी जो कि बहुत ज़रूरी है। भाई मेरी मम्मी हो गई है नाराज़, वो मुझे बोलती हैं कि भाई पूरा दिन तू ही वीडियो बनाती है, तू ही वीडियो में आवाज़ देती है, तो मेरी जो फेस वैल्यू है, मेरी वॉइस वैल्यू है, वो ख़त्म होती जा रही है मेरे व्यूअर्स के साथ, अटैचमेंट कम होती जा रही है क्योंकि वो इतना इंटरेक्शन हो नहीं पा रहा है उनका। तो वो जा रही है अपना नया यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने। उनके चैनल का नाम रहेगा मेरा पीहर। उसमें वो अपनी लाइफ से जुड़े हुए व्लॉग दिखाएंगी, अपनी लाइफ से जुड़े हुए जो इंसिडेंट है वो उसमें कवर करेंगी। तो मैं आपको ना लिंक नीचे दे दूंगी, आप प्लीज़ उसको जाके सब्सक्राइब करें। और मंडे से उनकी नई वीडियो आने वाली है, तो आप उस चैनल पे जाके उनकी पर्सनल लाइफ भी देख सकते हैं कि उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, वो किस बैकग्राउंड से, उनकी फैमिली कैसी थी, तो वो सारी डिटेल्स आपको उस चैनल पे मिलेगी। बाकी इस चैनल पे मैं आपको सारी मार्केट व्लॉग्स दिखाऊंगी। ये वाले जो bartan है ना, ये सब आपको सेम प्राइस रेंज में मिलेंगे, दो सौ रुपये किलो में, ढाई सौ रुपये किलो में। तो आज मैंने कुछ नया कवर करने की ट्राई करा ताकि आपको भी पता चले कि Delhi एन सी आर में सिर्फ कपड़े कपड़े नहीं है, बर्तनें भी है, वुडन की मार्केट है और बहुत सारी मार्केट है जो मैं अपने आने वाले व्लॉग्स में कवर करूंगी। सारे के सारे bartan सेम प्राइस रेंज के हैं, इसलिए मैं हर एक bartan के ऊपर आपको नहीं बता रही हूँ कि ये दो सौ रुपये है या ढाई सौ रुपये है। एक आपको व्यू का आइडिया दे रही हूँ कि हाँ, यहाँ पे आपको bartan दो सौ रुपये और दो सौ बीस रुपये किलो मिल जाएंगे। हाँ, बट जो ये प्लेट है ना, ये हॉस्टल्स वगैरह में ज़्यादा यूज़ होती हैं। ये प्लेट आपको तीन सौ साठ रुपये किलो मिलेंगी और बाकी नॉर्मल जो डोंगे हैं ना वो आपको वन एट्टी रुपीज़ मिल जाएंगे। ये थोड़े हल्के वाले डोंगे थे, अच्छे वाले डोंगे आपको सेम प्राइस रेंज दो सौ रुपये की रेंज में मिलेंगे।
तो डोंगों में भी ना अलग अलग वैरायटी रहती है, प्लेन कवरिंग के साथ, हैमर वाली डिज़ाइन के साथ ऐसी प्लेट्स मिल जाएंगी। राइस ट्रे आपको मिल जाएंगी दो सौ रुपये किलो में। सिल्वर के bartan भी रहते हैं। सिल्वर के जो बड़े bartan होते हैं ना, अगर आप गांव वगैरह में जाओगे ना, स्टील से ज़्यादा वो लोग सिल्वर के bartan को प्रेफर करते हैं दूध वगैरह उबालने में, दूध ठंडा करने में। तो आपको इस तरीके के जो होम यूटेंसिल्स रहते हैं ना, वो काफ़ी अच्छे आपको इधर मिलेंगे और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। जितनी भी आपकी लोकल मार्केट्स रहती है, चाहे वो कपड़े की है, बर्तनों की, किसी भी चीज़ की है, हर मार्केट में यहीं से मटेरियल डिस्ट्रीब्यूट होता है। वो लोग अपना मार्जिन लगाते हैं, इसलिए हमें चीज़ें इतनी महंगी डिलीवर होती हैं। अगर कोई भी लोग Delhi एन सी आर से हैं और जो यहाँ तक आ सकते हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि एक बार ज़रूर आप जाके देखें, आपको पता चलेगा कि चीज़ें कितनी सस्ती है और हमें कितने प्राइस पे मिलती है। मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि वो चीज़ों को ओवर प्राइस करके बेचते हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर एक बंदा घर से बाहर निकल रहा है बिजनेस करने के लिए, वो अपने एफर्ट्स लगा रहा है, अपने पैसे जेब से पैसा लगा रहा है, मेहनत लगा रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है एक मार्जिन तो कमाएगा ही कमाएगा। बट अगर आप Delhi एन सी आर में रह के भी इन मार्केट्स को एक्सप्लोर नहीं कर रहे हो, तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं आप अपनी लाइफ में कुछ छोड़ रहे हो, कुछ मिस कर रहे हो। तो वो चीज़ ना मिस करते हुए आप एक बार ज़रूर इन मार्केट्स को ट्राई करें, एक एक्सपीरियंस लें, हमारे साथ शेयर करें। मग वगैरह आपको चाहिए, कॉफ़ी मग, मिल्क शेक बनाने के काम आते हैं, मिल्क शेक सर्व करने के काम आते हैं, सॉरी। और बच्चों को कॉफ़ी मग में चीज़ें पीना बहुत पसंद है। फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में आपको अलग अलग डिज़ाइन के मग मिल जाएंगे। सौ रुपये में आपको ये एक्राइलिक का जो थर्मस रहता है ना, जिसको हम पानी स्टोर या जूस स्टोर करने के काम लाते हैं, वो आपको इधर मिल जाएगा। कप आपको सौ रुपये के छः मिलने वाले हैं। ये सब bartan दो सौ रुपये किलो थे। अलग अलग डोंगे हैं, प्लेट है, बड़े वाली थालियाँ हैं, बड़े वाली प्लेट्स हैं, तो काफ़ी अच्छे ऑप्शंस आपको इधर मिल जाते हैं। ये सब ऑप्शंस ना मैंने संडे को कवर करे थे, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आपको बड़े लेवल पे चीज़ें खरीदनी है ना, तो आप वीकडेज़ में जाए। वीकडेज़ में ना ये प्रॉपर तरीके से लगती है, अपनी फुल कैपेसिटी के साथ आपको रोड पे चीज़ें दिख जाएंगी और फुल कैपेसिटी के साथ ये मार्केट लगती है। बाकी देखिए चीज़ें बहुत अलग अलग है। ये आपको ढाई सौ रुपये की मिलेगी, बहुत अच्छी थी। क्या होता है ना, जब सत्संग होते हैं या फिर भंडारा वगैरह होता है, उस तरीके की बाल्टी वहीं यूज़ होती है। बीस बीस रुपए में आपको ऐसे सर्विंग बाउल्स मिल जाएंगे। जो ये वाली कढ़ाई है ना, कढ़ाई पनीर डालने के काम आती है, दाल तड़का आप इसमें डाल सकते हो। तीस तीस रुपए में आपको टिफिन्स मिल जाते हैं। और क्या चाहिए यार, इतनी सस्ती चीज़ें तो मिल ही रही हैं। फ्राई पैन्स वगैरह आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे। ऑप्शंस बहुत सारे थे। आपको ना घर में यूज़ होने वाली अगर कोई भी चीज़ चाहिए है ना, तो वो आपको इधर मिल जाएगी, स्पेशली बर्तनों से रिलेटेड। बाकी Sadar Bazar के मैंने बहुत सारी वीडियोस डाली है। अगर जो लोग नए हैं, जिनको नहीं पता Sadar Bazar में क्या मिलता है, तो वो लोग मेरी वीडियोस में जाके वहाँ से देख सकते हैं। प्लस इसके साथ साथ मैंने सरोजनी नगर मार्केट को भी कवर किया, वहाँ कपड़ों की बहुत सारी वैरायटी मिलती है। बीस रुपये में थी ये वाली प्लेट, काफ़ी अच्छी थी, प्लास्टिक मटेरियल में थी।
और फॉक वगैरह आपको चाहिए है ना, नाइन्टी रुपीज़ में इस तरीके का पैकेट मिलेगा। काफ़ी अच्छी फॉक थी।